Hello friends, स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel mobile tricks point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to change Gmail password. जी हाँ दोस्तों, आप अपने Gmail password को कैसे change कर सकते हो, यानी कि आप अपने Gmail password को कैसे बदल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा और आप इस वीडियो देख देख कर बहुत ही आसानी से आप अपने Gmail password को change करके आप एक नया password लगा सकते हो। तो दोस्तों Gmail password को बदलने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का यूट्यूब को सबसे पहले ओपन कर लेना है। दोस्तों जैसा कि मैंने यूट्यूब को ओपन किया और यहाँ पर ऊपर पर देखिए एक लोगो दिखाई देगा आपके आपके कोना पर, यहाँ पर एक अपने जो Gmail है इसका लोगो दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर दिखाई देगा दोस्तों मैनेज your Google account, आपको इस पर दोस्तों क्लिक कर देना है। देखिए बीच में दोस्तों जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग लेगा और यहाँ पर आपका सामने में एक दूसरा पेज दोस्तों बिल्कुल ही आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग रह रहा है दोस्तों, आप थोड़ा सा यहाँ पर वेट कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों थोड़ा टाइम लोडिंग लेने के बाद ये पेज आपका सामने में दोस्तों बिल्कुल ही आ जाएगा। जैसा कि मेरा सामने में जैसा पेज आ रहा है आपका सामने में भी ये पेज बिल्कुल ही दोस्तों आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बीच में एक लाइन देखिए, इस लाइन को थोड़ा सा आप तानिए, यहाँ पर दिखाई देगा personal info, date and privacy और यहाँ पर दिखाई देगा बीच में और एक ऑप्शन सिक्योरिटी। यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी पर आपको दोस्तों क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सिक्योरिटी पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका सामने में और एक पेज आ जाएगा। इस पेज का भी थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर नीचे देखिए दोस्तों एक ऑप्शन password का, जैसा कि यहाँ पर नीचे दे रहा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर password का एक ऑप्शन, आपको दोस्तों password का ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक कर देना है। नीचे यहाँ पर देखिए जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर भी थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग लेगा, यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे तरह लोडिंग लेगा और यहाँ पर दिखाई देगा to continue first verify your, यहाँ पर दिखाई देगा एंटर your password. आपके password जो था, अपने जो पुराने password है इसको यहाँ पर डाल दीजिए दोस्तों, अपने जो password है इसको यहाँ पर आप डाल दीजिए। वर्तमान password जो है आपका ये यहाँ पर बिल्कुल ही डाल दीजिए। जैसा कि मैं यहाँ पर मेरा वर्तमान password बिल्कुल ही डाल रहा हूँ दोस्तों। फाइनली मैंने अपना password बिल्कुल ही डाल दिया। आप भी यहाँ पर password डाल दीजिए और यहाँ पर दिखाई देगा साइट पर नेक्स्ट, आप यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। साइट पर देखिए नेक्स्ट, यहाँ पर आप नेक्स्ट पर दोस्तों क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखाई देगा न्यू password. तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आप अपने मन पसंदीदा आप जो password रखना चाहते हो यहाँ पर आप एक नया password लिख दीजिए। जैसा कि यहाँ पर दिखा रहा है न्यू password एक ऑप्शन, आपको पहले न्यू password पर आपके जो password है यहाँ पर आपको डाल देना है और यहाँ पर नीचे दिखाई देगा कन्फर्म न्यू password, यहाँ पर दिखाई देगा नीचे आपको ऊपर वाले पर जो password डालना है सेम टू सेम यहाँ पर नीचे कन्फर्म पर फिर भी वही password दोस्तों डाल देना है।
जैसा कि दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना password डाल दिया। जैसे कि देखिए यहाँ पर ऊपर पर जो password हुआ है यहाँ पर सेम टू सेम नीचे वही password डालना है। और दोनों password आप डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे दिखाई देगा change password एक ऑप्शन, आपको change password इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक कर देना है। और दोस्तों change password पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा, you keep your account, यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा, ये लिखा बिल्कुल ही आ जाएगा, password change सक्सेसफुली यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पर आपका यहाँ पर एक ईमेल आ जाएगा, बिल्कुल ही आपका password change हो गया इसलिए आपका यहाँ पर ईमेल आएगा password change is successfully, ये इसी तरह। तो दोस्तों इसी तरह इस ट्रिक के जरिए इसी तरह इस वीडियो को देख देख कर आप अपने Gmail password को change कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।